मन की शांती से बढ़कर इस संसार में कोई भी संपत्ती नहीं है इसलिए अपने मन में शांती का वाज सदे बनाए रखे नमस्कार बोते तारे आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ सुनाली ठाकुर राशिफल के जड़िये आप अपने आने वाले भविश्य में क्या हूँ सकता है यह जान सकते हैं तो 8 फरवरी के आपके तारे क्या बोलते हैं यह जानेंगे उसके पहले क्या आपको पता है कि मुंबई का सिध्धी विनायक मंदिल में ऐसा क्या खास है कि शद्धालू के अलावा राजनेता, वॉलिबूड स्टार, बड़े उध्योग पतिया भी इससे दर पर माथा टेक ने पहुंच जाते हैं इस मंदर में भगवान गनेश अपने दोनुपत्नी रिध्धी और सिध्धी के साथ विराजमान है कहा जाता है कि भगवान कनेश का सिध्धी विनायक स्वरू भक्तों की हर मुराद पूरी करता है इनकी सूर्दाई तरफ मूरी हुई है गनपती बपा के सिध्धी विनायक मंदिर का नर्मान 19 नवंबर 1801 को एक लक्षमन विथू पाटिल नामक एक स्थानी ठेकेदार द्वारा किया गया था बहुत कम लोग जानते हैं कि इस मंदिर में नर्मान में लगने वाली धनराश्वी एक क्रिश्यक महिला ने दी थी कहा जाता है कि उस महिला के कोई संतान नहीं थी उस महिला ने बपा के मंदिर के नर्मान के लिए मदद करने के लिए इच्छा जताई थी वे चाहते थी कि मंदिल में आकर भगवान के आशिरवात पाकर कोई महिला बांज ना रहे सबको संतान की प्राप्ति हो और भगवान गनेश की आरती में भी ये पंग्तिया लिखी गई है अंधन को आख देत, कोठिन को काया, बांजन को पुत्र देत, नरधन को माया भगवान गनेश की महिमा अप्रमपार है, तो सिद्धी विनायक मंदिर आप भी जाए और आपकी भी हर मनो कामना बापा ज़रूर पूरा करेंगे चले राशिफल के तरफ रोक करते हैं और शिरुआत मेश राशी से करते हैं किसी पर आपका आकर्शन हो सकता है और आप मन ही मन में उसे दिल दे बैठेंगे ऐसे में किसी भी चीज की जल्दबाजी से बचे और उन्हें पूरा समय दे चले मेश राशी वाले जातकों का लखी नमबर और कलर जान लेते हैं चले व्रिश राशी वाले जातकों का लखी नमबर और कलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर साथ है लखी कलर आपका सलेटी है और अप व्रिश के बाद बात करेंगे मिथुन राशी के और जानेंगे मिथुन राशी वाले जातकों के लिए 8 परवरी का दिन कैसा रहने वाला है बाजार में किसी के साथ बैर भाब हो सकता है जिससे आपके नए शत्रू बनेंगे किसी को भला बुरा कहने से बचे और सभी के साथ अपना वहवार सैयमित रखे चले मिथुन राशी वाले जातकों का लखी नंबर अपका काला है और अब बात करेंगे करक राशी की शियर मार्केट में पैसा लगाया हुआ है तो उसे लाव मिलेगा पैसा कहीं अटका भी हुआ है तो वो भी वापस आएगा आज की दिन धन प्राप्ति के योग है तो वाजनी थी के छेतर में सकडिये लोगों को आज कुछ अच्छा करने का अस्तर मिलेगा जिसका लाव भविष्व में उन्हें मिलेगा चले सिंग राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर पांच है लखी कलर आपका पीला है और लखी नंबर अकलर के बाद बात करेंगे कन्या राशी की किसी दोस्ते बेवज़ा की अन्बन हो सकती है इसलिए अपने मन पर लियंतरन रखे और कुछ भी उल्टा ना बोले परिवार का मोहत धार्मिक रहेगा कन्या राशी वाले जातकों का लखी नंबर एक है लखी कलर आपका गुलाबी है और बात करेंगे आप तुला राशी की विवाब को समय हो चुका हो तो आज आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं बाहर जाने का प्लैन अवश्य करें आज का दिन आप दोनों के लिए कर लेंगे भाई वहन में किसी एक का स्वास्त खराब हो सकता है आपका लखी नंबर तीन है लखी गलर आपका ग्रे है और अब बात करेंगे धनू राशी की बिजनस में अपने प्रतिद्वन्दी से चुनोती मिलेगी लेकिन आपका ध्यान कहीं और होगा परिवार में किस कर राशी की आज के दिन घर में कोई महमान आ सकता है तो जादातर समय उधर भी वैस्त रहेंगे सभी के साथ अपना स्वभाब मेल जोल वाला रहने के कारण आपको लेकर सकारात्मक मोहल बनेगा मगर राशी वाले जातकों का लखी नंबर चार है लखी कलर आपका आपका और अब बात करेंगे कुमराशी की आज के दिन भगवान की भक्ती में ज्वादा मन लगेगा और मानसी श्वांती का अनुभव होगा सभी के साथ आपका वहवाड भी मृदू रहेगा चले कुमराशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी माइने नहीं रखेंगे चले में राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर छे हैं लखी करह आपका हरा है बोलते तारे में फिलहाल इतना ही नमस्कार